Hey guys, welcome back to my channel. मैं हूं आकांक्षा। आज के वीडियो में एक सनस्क्रीन के बारे में आपको बताने वाली हूं। और जब मैंने सनस्क्रीन लगाना शुरू किया था ना, तब मैंने फर्स्ट टाइम इसको ही यूज़ किया था। बहुत ज़्यादा अवेयर तो नहीं थी मैं उस टाइम सनस्क्रीन के बारे में, क्योंकि मैंने भी लगाना शुरू शुरू किया था। तो उस टाइम मैंने वीडियो भी बनाया था इस सनस्क्रीन के ऊपर। तो सनस्क्रीन है suncote gel. बहुत पुराना सनस्क्रीन है और मैंने काफ़ी टाइम पहले इसको यूज़ भी किया। अभी मेरे पास रखा हुआ था। तो कोई भी चीज़ आपकी हमेशा आपकी फेवरेट रहे ज़रूरी नहीं है, आप चेंज करते रहते हो, है ना। तो आजकल मेरा इस सनस्क्रीन को लेके क्या मैं सोचती हूँ, क्या मैं इसको यूज़ कर रही हूँ, सारी बातें आज के वीडियो में आपको बताने वाली हूँ। अगर इस सनस्क्रीन के बारे में आप डिटेल में जानना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगी, वहाँ से आप चेक कर सकते हो। तो आज के वीडियो में मैं इस सनस्क्रीन के बारे में बताऊँगी कैसा लगा मुझे इसको यूज़ करके, क्या मैं अभी भी इसको यूज़ कर रही हूँ, तो सारी बातें आज के वीडियो में करेंगे। तो ये है suncote gel, जिसमें SPF 30 है और ये स्पेशली डिज़ाइन किया गया है एंटी पोल्यूशन प्रोटेक्शन के लिए। ये broad spectrum UVA UVB rays से हम स्किन को प्रोटेक्ट करता है। नॉन ग्रीसी है, नॉन स्टिकी है। 100 ग्राम का ये पैक आता है। प्राइस की बात करूँ तो 465 इसका प्राइस है। ऑनलाइन ऑफलाइन मिल जाता है। ऑनलाइन लेंगे तो थोड़ा सा आपको डिस्काउंट भी इस पर मिल जाएगा और आप इसको 3 इयर्स तक यूज़ कर सकते हैं। इंग्रेडिएंट्स की बात करूँ तो मैं लिस्ट दे दूँगी, कोई इंग्रेडिएंट ऐसा हो जो आपको सूट नहीं करता हो तो आप इसको यूज़ ना करें। इसके अलावा इसमें कोई भी नेचुरल चीज़ें यूज़ नहीं की गई हैं। और आजकल मैं ऐसे देखती हूँ कि लोग नेचुरल चीज़ें ज़्यादा यूज़ करना पसंद करते हैं। इवन मैं भी नेचुरल चीज़ें यूज़ करना, नेचुरल प्रोडक्ट्स यूज़ करना पसंद करती हूँ, पर इसमें ऐसा नहीं है। तो अगर आप नेचुरल चीज़ों से बना सनस्क्रीन यूज़ करना चाहते हैं तो ये आपके लिए नहीं है। इसके टेक्सचर की बात करूँ तो ये जेल है, जेल फॉर्म में है और इसका पिंक कलर है, फ्रेगरेंस इसमें है। और फ्रेगरेंस ऐसा नहीं है कि बहुत माइल्ड फ्रेगरेंस हो, थोड़ा सा तेज फ्रेगरेंस है। पर ज़्यादातर जो प्रोडक्ट होते हैं जिनमें फ्रेगरेंस होती है थोड़ी देर में वो चली जाती है फ्रेगरेंस, वैसे ही इसके साथ है, थोड़े देर में ये फ्रेगरेंस इसकी चली जाएगी। अच्छे से ये आपकी स्किन पे एब्जॉर्ब हो जाता है, सन से आपको प्रोटेक्शन देना शुरू कर देता है। वाइट कास्ट इसको लगाने के बाद बिल्कुल भी नहीं होता है, बस आपका फेस थोड़ा सा ग्लो करने लगेगा इसको लगाने के बाद, पर वाइट कास्ट नहीं करता है। तो क्योंकि इसमें फ्रेगरेंस है, इसमें कलर भी है, तो मैं कहूँगी सेंसिटिव स्किन वाले इसको यूज़ ना करें। सेंसिटिव स्किन वालों का क्या प्रॉब्लम रहता है कि ज़्यादा फ्रेगरेंस वाली चीज़ें यूज़ करते हैं तो उनको प्रॉब्लम होने लगती है। पर अगर आपकी ड्राई स्किन है तो बिल्कुल आप इसको यूज़ कर सकते हैं, आराम से यूज़ कर सकते हैं। और बात करते हैं ऑयली और एक्ने प्रोन स्किन को वालों को ये सनस्क्रीन यूज़ करना चाहिए या नहीं।
तो मुझे ये एक डॉक्टर ने सजेस्ट किया था ये सनस्क्रीन, तो मैंने इसको लंबे टाइम तक यूज़ किया। उस टाइम मेरे फेस पे एक्टिव एक्ने थे और सच में इतना बर्बाद हो गया था मेरा फेस इसको यूज़ करके, तो मैंने इसको यूज़ करना बंद कर दिया। हालांकि जो मैंने रिव्यू किया था उसमें मैंने इसकी बहुत ज़्यादा तारीफ़ की है, क्योंकि वो कुछ दिन यूज़ करके मैंने इसका रिव्यू किया तो मुझे पसंद आ रहा था, पर जब लंबे टाइम तक मैंने इसको यूज़ किया ना तो लगा कि ये मेरे चेहरे को और भी ज़्यादा बर्बाद कर रहा है। सन से प्रोटेक्शन देता है, टैनिंग होने से बचाता है, पर अगर आपके फेस पे एक्टिव एक्ने है ना तो उनको बढ़ा देगा। एक्ने प्रोन स्किन है तो हो सकता है आपको कुछ एक्ने आने लगे, दाने निकलने लगे कुछ दिन बाद। तो ऑयली स्किन है, एक्ने प्रोन स्किन है तो अब आप इसको बिल्कुल यूज़ ना करें। ऑयली स्किन है अगर आपकी, आपको एक्ने वगैरह नहीं है तब भी आप अगर इसको यूज़ करते हो ना बहुत ज़्यादा चिपचिप लगेगा। इसको लगाने के बाद बहुत स्टिकी लगता है, बहुत ज़्यादा ऑयल आ जाता है कुछ देर बाद। तो कुछ क्रीम्स ऐसी होती है ना जिनको यूज़ करने के बाद बहुत ज़्यादा उलझन होती है, भारीपन होता है, तो इस जेल को यूज़ करने के बाद वैसा ही फील होता है। वैसे तो ऑयली स्किन वालों को जेल बेस्ड प्रोडक्ट ही यूज़ करने चाहिए, पर जब आप इसको यूज़ करते हैं ना तो आपको चिप चिप लगेगा, आपकी स्किन और ज़्यादा ऑयली बन जाएगी और बहुत लंबे टाइम तक आप इसको अप्लाई नहीं कर पाओगे। सनस्क्रीन को वैसे भी 3-4 घंटे बाद रीअप्लाई करना चाहिए। अगर आप इसको रीअप्लाई करोगे ना तब तो और ज़्यादा परेशान हो जाओगे। तो मेरा ये कहना नहीं है कि ये सनस्क्रीन बुरा है, पर ऑयली स्किन और एक्ने प्रोन स्किन है तब आप इसको यूज़ नहीं करें। मेरा एक्सपीरियंस अच्छा नहीं रहा इस सनस्क्रीन के साथ जब मैंने इसको लंबे टाइम तक यूज़ किया। पर अगर आपकी ड्राई स्किन है तो बिल्कुल आप इस सनस्क्रीन को यूज़ ज़रूर कीजिए और अच्छे से आपका सन से आपकी स्किन को सन डैमेज से बिल्कुल प्रोटेक्ट करेगा। तो अगर आपकी ऑयली स्किन है, आपने इसको यूज़ किया, आपको अच्छे रिजल्ट्स मिले तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। तो आजकल जो सनस्क्रीन मैं यूज़ कर रही हूँ वो भी मुझे एक डॉक्टर ने ही बताया था, वो है यूवी ब्रेक सनस्क्रीन, जिसको एक्टिव एक्ने होने पर भी मैं लगाती हूँ तो वो मेरे एक्ने को बिल्कुल भी ख़राब नहीं करता, बिल्कुल भी नहीं बढ़ाता है और साथ ही साथ वाइट कास्ट भी नहीं होने देता। काफ़ी अफोर्डेबल है, काफ़ी अच्छा है। उसकी लिंक भी मैं दे दूँगी, अगर आपको वो अच्छा लगे तो आप वो ले सकते हो। इसके अलावा एक ला शील्ड का मैं यूज़ की, अभी लास्ट मंथ में उसको यूज़ कर रही थी, वो भी मेरी स्किन पे बहुत अच्छे से काम करता है जब मुझे एक्टिव एक्ने होते हैं। तो अगर आपकी ऑयली स्किन है, एक्ने प्रोन स्किन है, तो मैं कहूँगी आप यूवी ब्रेक सनस्क्रीन ज़रूर यूज़ करके देखना, उसके रिजल्ट्स बहुत अच्छे मिलते हैं, सच में बहुत अच्छे। और बहुत सारे लोगों ने मुझसे कहा कि इसके रिजल्ट्स बहुत अच्छे मिले। या फिर आप ला शील्ड सनस्क्रीन यूज़ करके देख सकते हैं, पर आप इसको यूज़ ना करें। I hope आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अभी भी कोई डाउट है, आप कुछ पूछना चाहते हो तो बिल्कुल कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो जल्दी से लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।